एक क्वेश्चन आया कि किस तरीके से और कौन सा स्केलर सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। ये वही मिसाल होगी कि सबसे ज़्यादा लोग किसको पसंद करते हैं, या वही मिसाल होगी कि फैशन में कौन सी चीज़ है। इसका आंसर मैं सिंपली एक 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 लाइन में देता हूँ। अगर आपका एल्गोरिथम माइनस वैल्यूज़ को, नेगेटिव वैल्यूज़ को डील करता है तो standard scalar यूज़ होता है ज़्यादातर, और अगर आपका एल्गोरिथम माइनस या नेगेटिव वैल्यूज़ को डील नहीं करता तो आप क्या करेंगे, min max scalar यूज़ करेंगे। और ज़्यादातर standard scalar यूज़ होता है जिसको स्टैंडर्डाइजेशन भी बोलते हैं। स्टैंडर्डाइजेशन क्या है कि आपके डेटा का जी स्कोर की बेस पे उसको स्टैंडर्डाइज कर देना सिंपली, ठीक है। So this is how you can deal with the scaling of your data.